अच्छा, आज सोमवार है, मुझे लगा आज मंगलवार है। अच्छा, तुम गली नंबर तीन में रहते हो, मुझे लगा तुम गली नंबर पाँच में रहते हो। अच्छा, ये तुम्हारा है, मुझे लगा ये मेरा है। आज की इस वीडियो में हम इसी तरह के सभी सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलना सीखने वाले हैं। तो गाइज, इस तरह के सभी सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए सबसे पहले बोला जाता है ओके, उसके बाद फर्स्ट सेंटेंस और उसके बाद I thought. I thought के बाद सेकंड सेंटेंस, जो कि हमेशा पास्ट टेंस में ही होता है। चलिए और अच्छी तरह से समझने के लिए इसके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। अच्छा, आज सोमवार है, मुझे लगा मंगलवार है। Okay, it's Monday today, I thought it was Tuesday. It is Tuesday ना बोले, नहीं तो हमारा सेंटेंस गलत हो जाएगा। जब किसी सेंटेंस का फर्स्ट पार्ट पास्ट टेंस में होता है तो उसका सेकंड पार्ट भी पास्ट टेंस में ही बनता है। इस टॉपिक पर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया गया है। अच्छा, वो राजू का भाई था, मुझे लगा वो राजू है। Okay, he was Raju's brother, I thought he was Raju. अच्छा, ये कोल्ड ड्रिंक है, मुझे लगा ये पानी है। एक कोल्ड ड्रिंक देखी है ना आपने जो बिल्कुल पानी जैसी लगती है देखने में। Okay, it's cold drink, I thought it was water. अच्छा, ये तुम्हारा है, मुझे लगा ये मेरा है। Okay, it's yours, I thought it was mine. अच्छा, तुम गली नंबर तीन में रहते हो, मुझे लगा तुम गली नंबर पाँच में रहते हो। Okay, you live in street number three, I thought you lived in street number five. अच्छा, तुम्हारे पास पैसे नहीं हैं, मुझे लगा तुम बहाने बना रहे हो। Okay, you have no money, I thought you were making excuses. So guys, हमेशा की तरह होमवर्क की बारी, एक सेंटेंस आप सभी के लिए। अच्छा, तुम छत पर हो, मुझे लगा तुम कमरे में हो। आपको इस सेंटेंस इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है और कमेंट में लिखना है। देखते हैं कितने लोग सही ट्रांसलेट करते हैं। Best of luck. So guys, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपको स्ट्रक्चर का यूज़ अच्छे से समझ में भी आया होगा। अगर आपको कोई भी, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए लेसन के साथ। Till then take care.